कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, थक कर मत हारे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों जैक बोर्ड के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। जी हां दोस्तों, आप सभी का मॉडल पेपर को लेकर और आप सभी का एग्जाम पैटर्न को लेकर, क्या बीस नंबर का आपका एमसीक्यू क्वेश्चन रहेगा या तीस नंबर का, ये सारे बातों को लेकर हम बात करेंगे। साथ ही सब्जेक्टिव क्वेश्चन कितना रहेगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कितना रहेगा, ये सारी चीजें आप लोगों को डिटेल के माध्यम से इस वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा। तो एक एक चीज को बारीकी से समझते चलिएगा। चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसके बाद लगातार जो है आप लोगों के हर सब्जेक्ट की तैयारी इस चैनल के माध्यम से करवाई जाएगी। आप लोग किस किस सब्जेक्ट की तैयारी करना चाहते हैं नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस वीडियो को जल्दी जल्दी हर एक कोना तक पहुंचा दीजिए। तो पहला देख सकते हैं यहाँ पे अपडेट में क्या लिखा गया है, नौवीं से बारहवीं तक के syllabus की होगी समीक्षा। जी हां दोस्तों, आप सभी को मालूम होना चाहिए, मैंने कुछ दिन पहले अपडेट में बताया था कि आप सभी का जो क्वेश्चंस आएगा वो एनसीईआरटी का नया बुक से क्वेश्चन पूछा जाएगा और उसी को लेकर जो है समीक्षा किया जा रहा है। आगे देखिए, एक एक चीज डिटेल से मैं बताते चलता हूं, समझते चलिएगा क्या लिखा गया है। राज्य में कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के पाठ्यक्रम की समीक्षा की जाएगी, इसके लिए आवश्यक प्रक्रिया जो है शुरू कर दी गई है। जी हां दोस्तों, आप सभी को मालूम होना चाहिए और मात्र कुछ ही दिन बचे हैं क्योंकि फरवरी में आप लोगों का जो है एग्जाम होने वाला है, तो जल्दी आप लोग को मॉडल पेपर और एग्जाम का पैटर्न सारा क्लियर किया जाएगा। तो यहां देख सकते हैं, इसके लिए राज्य भर के अस्सी शिक्षकों का पैनल तैयार किया गया। इसमें दसवीं और बारहवीं के syllabus में शामिल सभी विषय के जो है शिक्षक इसमें शामिल होंगे। यानी आप लोगों का मॉडल पेपर का जो तैयारी है वो शुरू किया जा रहा है। आगे देख सकते हैं, शिक्षकों को शुक्रवार को झारखंड एकेडमिक काउंसिल के सभागार में एक दिवसीय जो है प्रशिक्षण भी दिया गया है, यानी प्रशिक्षण भी दे दिया गया है, यानी आप लोग का मॉडल पेपर आप लोग के पास जल्द देखने को मिलेगा। आगे देख सकते हैं क्या लिखा गया कि शिक्षकों को सीबीएसई पाठ्यक्रम के अनुरूप जो है syllabus में आवश्यक बदलाव के साथ प्रश्न पत्र पैटर्न की समीक्षा कर रिपोर्ट देने के लिए कहा गया है। यानी सीबीएसई बोर्ड का एग्जाम जो होता है वो किस पैटर्न पर होता है, मैं एक सीबीएसई स्कूल का ही एक टीचर हूं और मुझे उसका पैटर्न पूरे अच्छे से मालूम है। अगर चाहेंगे आप लोग तो मैं उस पैटर्न पर आप लोग को तैयारी अभी से शुरू करा दूंगा, ठीक है, क्योंकि इस बार सीधा सीधी कहा गया है कि सीबीएसई का syllabus के पैटर्न के हिसाब से ही आप लोग का क्वेश्चन भी तैयार किया जाएगा, ठीक है। आगे देखिए क्या लिखा गया, शिक्षकों की रिपोर्ट के आधार पर आगे जो है प्रक्रिया की जाएगी। कार्यशाला में जैक अध्यक्ष जो है अनिल कुमार महतो ने कहा कि मॉडल प्रश्न पत्र ऐसा बनाया जाए, देखिए यहां पे इंपॉर्टेंट लाइन लिखा हुआ है, मॉडल प्रश्न पत्र को ऐसा बनाया जाए जिससे परीक्षार्थी को पूर्व बेहतर अभ्यास हो सके। यानी आप लोग जो है एग्जाम से पहले ही बहुत अच्छे से कॉन्फिडेंस लेवल एकदम हाई करके आप लोग एग्जाम में जाके एकदम फोड़ के आए, एकदम फुल मार्क्स लेके आए, ठीक है। तो उस हिसाब से आप लोग का पैटर्न को तैयार किया जा रहा है और मॉडल पेपर आप लोग को पूरा बता देता है कि किस चैप्टर से कितना क्वेश्चन पूछा जाएगा, कहां से कितना मार्क्स का पूछा जाएगा, और उस हिसाब से आप लोग का जो है तैयारी इस चैनल के माध्यम से, इससे पहले भी बच्चों को तैयारी कराया गया था, उन्होंने धुआंधार रिजल्ट कर दिया था। झारखंड के टॉप टेन में भी बहुत सारे स्टूडेंट्स आए हुए थे, तो आप लोग भी इस बार आने वाले हैं, ठीक है, बस आप लोग सपोर्ट कीजिएगा। उन्होंने शिक्षकों को समय पर समीक्षा का रिपोर्ट देने को कहा है। इस मौके पर जैक और जेसीईआरटी के पदाधिकारी भी जो है आपका उपस्थित थे। तो जल्द ही आप लोग का मॉडल पेपर जो है देखने को मिल जाएगा। चलिए, बहुत सारे बच्चे डाउट में थे कि एग्जाम का पैटर्न क्या होने वाला है, क्योंकि कुछ लेटर में जारी करके बताया गया था इस बार बीस मार्क्स का होगा, लेकिन यहां पे अपडेट में देख सकते हैं क्या लिखा गया, मैट्रिक इंटर परीक्षा में तीस प्रश्न एक एक अंक के होंगे, यानी फिर से आप लोग का जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होगा वो पहले की भांति जो है तीस प्रश्न जो है ऑब्जेक्टिव इस बार भी आपको देखने को मिलेगा। क्यों, क्या लिखा गया है आप लोग देख लीजिए, ठीक है। आप लोग अपनी राय इस पे बताइएगा कि अच्छा है या आप लोग के लिए बुरा है, ठीक है। आप लोग अपनी अपनी राय प्रतिक्रिया देकर इसमें कमेंट करके जरूर बताइए कि तीस अंक का जो है फैसला लिया जा रहा है तो ये क्या सही है या गलत है, ठीक है। आगे देख लीजिए अपडेट में क्या लिखा गया। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने जैक के पत्र के अनुरूप जो है परीक्षा आयोजन के लेकर जो सहमति दे दी है। शिक्षा मंत्री की सहमति के बाद जो है इस इस आशय का पत्र जो है जैक को भेजा गया है, यानी इससे रिलेटेड जो है पत्र भेजा गया है, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए, इस आशय जो है इसको सहमति किसने दिया है, शिक्षा मंत्री। और जब शिक्षा मंत्री और कैबिनेट से जब अगर जाता हो लेटर तो उस पर जरूर काम किया जाता है, तो आप लोग का जो है पैटर्न देखने को मिल सकता है कि तीस मार्क्स का क्या हो, फिर से आपको ऑब्जेक्टिव देखने को मिलेगा, ठीक है। देखिए क्या कहा गया, दो हज़ार चौबीस के अनुरूप ही जो है प्रश्न पूछा जाए, इसमें तीस प्रश्न जो है बहुविकल्पीय होंगे, सभी बहुविकल्पीय प्रश्न एक एक अंक के होंगे, यानी तीस ऑब्जेक्टिव होगा और हर एक के लिए एक एक अंक मिलेगा। जिन विषयों में प्रायोगिक परीक्षा होगी उन सभी होगी उन्हें छोड़कर सभी विषयों में बीस बीस अंक का जो है आंतरिक मूल्यांकन होगा। और बीस नंबर का अगर आप लोग का प्रैक्टिकल नहीं है तो बीस अंक का जो है आप लोग का क्या होगा, आंतरिक मूल्यांकन होगा। जैसे इंग्लिश का पेपर है, ठीक है, अब मान लीजिए आपका अस्सी नंबर था, अस्सी में आपका हो गया तीस ऑब्जेक्टिव, तो सब्जेक्टिव कितना आएगा पचास, सब्जेक्टिव कितना आएगा पचास नंबर का, ठीक है। अब इंग्लिश जो है उसमें क्या होता है, उसमें प्रैक्टिकल तो होता है नहीं, तो इसमें अस्सी नंबर का एग्जाम हो तो बीस नंबर कहां से देंगे भाई, तो बीस नंबर जो है ये आप जो वीकली टेस्ट दे रहे हैं वो वीकली टेस्ट का रिकॉर्ड रखा जा रहा है और उस बीस नंबर को एवरेज करके आपका इस अटेंडेंस देख के, आपका परफॉर्मेंस देख के आपको बीस में से आंतरिक मूल्यांकन करके नंबर दिया जाएगा, ठीक है। तो अस्सी में आपका तीस नंबर का जो ऑब्जेक्टिव रहेगा और पचास नंबर का जो है very short answer type question, अति लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय, ठीक है, लघु उत्तरीय, इस टाइप के प्रश्न देखने को मिलेंगे पचास नंबर का, और तीस नंबर का ऑब्जेक्टिव रहेगा। और ऐसा जो पेपर जिसमें प्रैक्टिकल नहीं है उस पेपर में जो है 20 नंबर का आंतरिक मूल्यांकन किया जाएगा और जिसमें प्रैक्टिकल है उसमें प्रैक्टिकल होगा, ठीक है, क्लियर हो गया। इसलिए वीकली टेस्ट को जरूर दिया कीजिए और स्कूल कॉलेज अभी रेगुलर जाना शुरू कर दीजिए फिर से, ठीक है। जो बच्चे घर में बैठ के जो है अभी टाइम पास कर रहे हैं, प्लीज़ अगर स्कूल खुल जाए तो लास्ट टाइम में अपना जरूर स्कूल में अटेंडेंस वगैरह सब अच्छे कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ देख लीजिए क्या लिखा गया, आंतरिक मूल्यांकन संबंधी स्कूल कॉलेज के स्तर से होगा, ज्ञात हो, क्योंकि देखिए आंतरिक मूल्यांकन का नंबर जो है किसके पास है, 20 नंबर पूरा पूरी आपके स्कूल कॉलेज के पास है। अब 20 इंटू अगर 5 करे तो आपका हो रहा है कितना नंबर, 100 नंबर, यानी 100 नंबर पूरा पूरी स्कूल के पास है। तो स्कूल से एकदम पंगा नहीं लेना है, ठीक है। स्कूल आपको अटेंडेंस जो है देना जरूरी है, एग्जाम अगर लिया जाता है तो एग्जाम को भी जरूर अटेंड करना है, क्योंकि 100 नंबर भैया उसके उन्हीं के पास है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं आगे क्या लिखा गया। तो आगे देख सकते हैं लिखा गया, ज्ञात हो कि परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्नों को लेकर जैक स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग मार्गदर्शन मांगा था। शिक्षा विभाग ने पूर्व में जो है परीक्षा में बहुविकल्पीय प्रश्नों को जो है संख्या को कम करके कितना किया था, 20, ठीक है, तो 20% किया था, लेकिन अब जो है फिर कर दिया गया आपका 30 रहेगा ऑब्जेक्टिव, ठीक है। फिर से क्या कर दिएगा, 30 ऑब्जेक्टिव रहेगा और बाकी जो 50 नंबर का होगा उसमें लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होगा और बाकी 20 नंबर जो है वो आंतरिक मूल्यांकन किया जाएगा, ठीक है। तो ये लिखा गया। अब देखिए एग्जाम को लेकर क्या लिखा गया, फरवरी में परीक्षा अगले माह जमा होंगे फॉर्म, ठीक है। तो फरवरी में आप लोग का जो है एग्जाम होने वाला है और फॉर्म फिलअप जो है आपका इलेक्शन के साथ आप लोग का जैसे कंप्लीट होता है वो आपका प्रोसेस भी शुरू हो जाएगा। तो ये था आप सभी के लिए अपडेट। आप लोग की क्या राय है, क्या प्रतिक्रिया और क्या सवाल है आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा। और ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट आप लोग को डिस्कशन करना हो तो इंस्टाग्राम और टेलीग्राम का लिंक दोनों दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, वहां जरूर ज्वाइन कर जाइएगा। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।